अगर किसी expression में एक से ज़्यादा पैरेंथेसिस है, मान लो मैं एक expression लिखता हूँ a is equal to, ये मैंने एक कर्ली ब्रेस एक स्टार्ट करी, यहाँ पर मैंने लिख दिया सेवन माइनस, फिर मैंने लिख दिया थ्री माइनस टू और प्लस मैंने एक स्क्वायर ब्रैकेट लगा दिया eight plus ninety nine minus eleven, और नाइन्टी नाइन माइनस इलेवन में मैंने इस तरह से ये ब्रैकेट लगा दिया। इसको मैंने यहाँ क्लोज़ किया, फिर मेरा एक कर्ली ब्रेस चल रहा था उसको मैंने क्लोज़ किया। अब अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि इसको आप लोग चेक करो कि क्या इसकी पैरेंथेसिस, स्क्वायर ब्रैकेट और कर्ली ब्रैकेट जो ये लगे हुए हैं ये क्या बैलेंस्ड है या नहीं, तब आप लोग क्या करोगे। अब आप में से कई लोगों ने जो ओपनिंग क्लोजिंग पैरेंथेसिस वाला था उसके बहुत अच्छा रिस्पांस दिया था। मैंने एक दो सवाल पूछे थे आपको इस वाले वीडियो में। यार कुछ लोगों ने playlist एक्सेस करी नहीं है तो जल्दी से कर लो इस playlist को एक्सेस और बुकमार्क कर लो। और जितने लोगों ने भी Instagram पे शेयर किया thank you very much, बहुत दिल से thank you. मैं यहाँ पर वापस आऊँगा नोटपैड वन नोट में, सॉरी नोटपैड नहीं वन नोट है। तो यहाँ पर मैं एक Stack बना लूँगा और आप लोगों को बताऊँगा कि इस तरह की मल्टी पैरेंथेसिस वाली प्रॉब्लम को आप किस तरह से चेक कर कर सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, अगर हमको ये मिलती है, मान लो ये वाली पैरेंथेसिस हमें मिलती है, तो हम Stack के अंदर पुश करेंगे जस्ट लाइक हम अपनी सिंगल पैरेंथेसिस वाली प्रॉब्लम को सॉल्व करते थे। तो मैंने ये पुश किया Stack में। अब मुझे मान लो ये मिला दूसरा, बाकी सारी चीज़ों को इग्नोर करूँगा मैं, I am just interested in ये वाला, ये वाला ओपनिंग ब्रेस और square bracket and at the same time ये क्लोजिंग, ये और ये क्लोजिंग, ठीक है। तो ये ओपनिंग में मेरे को ये में इंटरेस्ट है और क्लोजिंग में मेरे को इसमें इंटरेस्ट है। हम कर क्या रहे हैं यहाँ पर, हम बस ये कोशिश कर रहे हैं देखने की कि क्या ये expression बैलेंस्ड है या नहीं है। तो मैं अपना जो मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बैलेंस पैरेंथेसिस वाला कोड बताया था उसको मैं एक्सटेंड कर रहा हूँ मल्टीपल पैरेंथेसिस के लिए कि यार अगर दस तरह के ब्रैकेट और आ गए तब आप किस तरह से सॉल्व करोगे। तो मैंने यहाँ पर यहाँ से इस expression को ट्रैवर्स करना स्टार्ट किया। ओपनिंग ब्रैकेट मिला तो मुझे पुश करना है, तो ये मिलता है आपको, आपको पुश करना है Stack में, ठीक है। और अगर आपको क्लोजिंग मिलता है तो आपको पॉप करना है Stack में। और उसी के साथ साथ एक एडिशनल स्टेप है जो कि मैं आप लोगों को भी बताऊंगा, लेकिन अभी पुश करते हैं। मान लो मैंने पुश किया, फिर मैंने एक और पुश किया, यहाँ पर ये पुश कर दिया मैंने, फिर मैं आगे आया तो मुझे क्लोजिंग पैरेंथेसिस मिला। अब मुझे क्लोजिंग पैरेंथेसिस यहाँ पर मिल गया है तो मैं पॉप करूँगा Stack में से। जब मैं पॉप कर रहा हूँ, देखो ध्यान से सुनना, ये ध्यान से सुनोगे नहीं तो नहीं आएगा समझ में, इस बात की गारंटी ले लेना मेरे से। तो जब मैं इसको पॉप कर रहा हूँ तो मैं इसको किससे मिलाऊंगा, मैं इस क्लोजिंग पैरेंथेसिस से मिलाऊंगा, यानी कि मेरे को जो क्लोजिंग पैरेंथेसिस जो इनकाउंटर हुई है उससे मिलाऊंगा। क्या ये दोनों मैच कर रहे हैं? क्या जब मैं इसको पॉप करूंगा ये इससे मैच करेगी? हाँ यार मैच कर रही है, तो ये पॉप सक्सेसफुल होगा, ठीक है। तो पॉप की सक्सेस हम चेक करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ चेक पॉप सक्सेस।
यानी कि क्या आपका पॉप ऑपरेशन सक्सेसफुल हुआ या नहीं हुआ। पॉप ऑपरेशन आपका सक्सेसफुल तब होगा जब आपकी ओपन क्लोज पैरेंथेसिस मैच करेंगी, ठीक है। अब यहाँ पर अगर देखो, यहाँ तो सक्सेसफुल होगा, यहाँ तो सक्सेसफुल नहीं होगा, ठीक है, या तो हाँ या ना, बीच का कुछ होता नहीं है, ठीक है। तो नो अगर है तो नॉट बैलेंस्ड, और अगर है, अगर है तो कीप चेकिंग, ठीक है, आप, आप चेक करते रहो, ठीक है, कीप चेकिंग। अब जैसे ही आपका पूरा expression ख़त्म हो जाता है तो अगला स्टेप आप क्या करते हो, आप ये देखते हो कि क्या Stack एम्प्टी है, क्या Stack आपकी एम्प्टी है, पूरा expression जब ख़त्म हो गया, अगर येस तो बैलेंस्ड, वरना, वरना नॉट बैलेंस्ड, ठीक है। और आप लोग अभी सोच रहे होगे कि मैंने इतना फास्ट क्यों बता दी ये सब चीज़ें, क्योंकि मैंने ऑलरेडी ये चीज़ बता दी है, ठीक है। ये जो हमने सिंगल पैरेंथेसिस के लिए कर लिया, अगर कोई वीडियो डायरेक्ट देख रहा है तो playlist एक्सेस कर ले प्लीज़, बुक मार्क करो, यहाँ क्लिक करके, यहाँ क्लिक करके सेव करो। तो यहाँ पर मैंने पुश तो वैसे ही किया जैसे मैं कर रहा था, लेकिन पॉप करते समय मैं ये एक चीज़ एडिशनल स्टेप कर रहा हूँ कि मैं चेक कर रहा हूँ कि जो चीज़ पॉप हो रही है क्या वो उस क्लोजिंग पैरेंथेसिस को मैच कर रही है या नहीं कर रही है। जैसे कि अगर मैंने इसको पॉप किया, जब मैं यहाँ पर हूँ तब मैंने किसको पॉप किया, टॉप मोस्ट एलिमेंट को पॉप किया, तो क्या ये जो ओपनिंग पैरेंथेसिस थी वो इससे मैच कर रही है? हाँ कर रही है, तो पॉप सक्सेसफुल, तो मैं इसको पॉप कर दूंगा। फिर मैं और आगे बढ़ूंगा, ये है तो मैं पुश करूंगा, ठीक है, तो मैंने पुश किया इसको, ठीक है। फिर मैं यहाँ पर आया, मैंने पुश किया इसको, फिर मैंने, मैं जब यहाँ पर आया मैंने पॉप किया, क्या मैच कर रहा है, पॉप सक्सेसफुल, यस सक्सेसफुल। फिर उसके बाद देखते हैं क्या पॉप सक्सेसफुल, यस सक्सेसफुल। क्यों सक्सेसफुल? क्योंकि यार ये मेरा क्लोजिंग स्क्वायर ब्रैकेट है, ये ओपनिंग है, ओपनिंग क्लोजिंग मैच कर रहे हैं तो पॉप सक्सेसफुल। उसके बाद करली ब्रेस के लिए मैं करूँगा रन इसको, क्या पॉप सक्सेसफुल? हाँ पॉप सक्सेसफुल। चलो यहाँ तक तो हम लोग आ गए, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन क्या है, इज Stack एम्प्टी? हाँ भाई यस, यस Stack इज एम्प्टी, क्योंकि सब कुछ पॉप हो चुका है, तो बैलेंस्ड। तो इसको एक दो expression के लिए और करके दिखाऊंगा, फिर कोड लिखेंगे इसका, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे इसके लिए करके दिखाता हूँ, और मैं यहाँ पर एक काम करूँगा कि गलत ले लूँगा पैरेंथेसिस, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको ऐसे कर देता हूँ, ये पैरेंथेसिस बैलेंस नहीं है जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे भी कर देता हूँ एक बार, ठीक है। तो ये बैलेंस नहीं है पैरेंथेसिस, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, एक Stack बनाएंगे, एक Stack बनाएंगे, छोटी सी Stack बनाता हूँ एक, और मैं पॉप इरेजर की मदद से करूँगा इस बार। मैंने पुश किया इसको, ठीक है। फिर मैंने स्क्वायर वाले को पुश किया, स्क्वायर वाला पुश हो गया। फिर मैंने इसको पुश किया, बाकी चीज़ों को मैं इग्नोर कर रहा हूँ। अब मेरे पॉप करने की बारी आई। जब मैंने इसको पॉप किया, जब मैंने पॉप किया तो क्या ये और ये क्या ये मैच कर रहे हैं? नहीं यार, ये पैरेंथेसिस है और ये क्या है, ये स्क्वायर ब्रैकेट है, तो मैच नहीं हो रहे हैं, तो नॉट बैलेंस्ड। बस मैं आगे चेक भी नहीं करूँगा, अब मैं आगे चेक भी नहीं करूँगा, नॉट बैलेंस्ड, ख़त्म बात, ठीक है। इतना ही काफ़ी है। अगर आगे मेरे पास बहुत सारे और expression के कैरेक्टर्स भी हैं तब भी मैं रुक जाऊंगा, अपनी सर्च को रोक दूंगा, मैं कहूँगा भाई नहीं है बैलेंस्ड, ख़त्म बात, ठीक है। तो ये हमारा एक एक्सरसाइज हो गई जो कि हमने कर ली। एक और कर लेते हैं, एक बैलेंस ले लेते हैं, ठीक है। इसी को बैलेंस बना देता हूँ, एक काम करता हूँ कुछ और ले लेते हैं, आ, और मैं मैंने देखो अनबैलेंस बना दिया। चलो इसको चेक कर लेते हैं एक बार, ठीक है। ये बैलेंस है अनबैलेंस अभी पता चल जाएगा। तो एक स्टैक बनाओ सबसे पहले, ठीक है। पुश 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 क्यों किया? क्योंकि ओपनिंग पैरेंथेसिस है। Pop pop was not successful, pop was not successful क्यों? क्योंकि ये देखो ये है कर्ली ब्रेस और ये है स्क्वायर ब्रैकेट, तो पॉप वॉज नॉट सक्सेसफुल, तो not balanced, simple not balanced. कोई मुझे ज़्यादा यहाँ पर दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये बैलेंस्ड नहीं है, ठीक है। चलो एक और, एक अब यार एक बैलेंस करना भी बनता है यार, नहीं तो गलत बात हो जाएगी, ठीक है। तो मैं seven minus eleven plus twenty three minus eight into two और minus thirty three plus one, और मैंने थोड़ा बड़ा ले लिया expression इस बार, बट ठीक है, थोड़ी प्रैक्टिस हो जाएगी और क्या है। फिर कोड लिखेंगे तो आप लोगों को आएगा मज़ा, क्योंकि कोड इसका बहुत मेन है, ठीक है। तो स्टैक थोड़ी टेढ़ी सी बना दी है मैंने, कोई बात नहीं। तो ये मैंने इसको पुश किया, आगे बढ़ा, इसको पुश करूँगा, करली ब्रेस, पॉप करूँगा, पॉप सक्सेसफुल, हाँ भाई सक्सेसफुल। तो इसको मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर इरेजर ले लेता हूँ, इरेजर से मिटा देता हूँ, पॉप कर लिया मैंने। और अब मैं यहाँ पर इसको स्क्वायर ब्रैकेट को जो है यहाँ पर कुछ इस तरह से ऐसे करूँगा, पुश, क्योंकि स्क्वायर ब्रैकेट मिला। फिर यहाँ पर आऊँगा तो पॉप करूँगा, ये मैंने पुश कर दिया। अब यहाँ पर आऊँगा पॉप करूँगा, इस pop successful, yes it is successful, क्योंकि मैच कर रहा है, opening square bracket closing square bracket से मैच कर रही है। फिर उसके बाद फिर से पॉप करूँगा इस वाले ब्रैकेट के लिए, क्या पॉप सक्सेसफुल, हाँ पॉप सक्सेसफुल। चलो expression तो खत्म हो गया। क्या स्टैक एम्प्टी है? यस स्टैक इज एम्प्टी, ठीक है। तो क्योंकि स्टैक इज एम्प्टी तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा स्टैक इज एम्प्टी, और उसकी वजह से क्या होगा यहाँ पर, expression हैज बैलेंस पैरेंथेसिस, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा बैलेंस्ड पैरेंथेसिस। और इस तरह से आपकी अगर 10 पैरेंथेसिस भी होती हैं, 10 अलग अलग तरह के ब्रैकेट्स भी आप डालते हो इसमें, तो वो भी चेक हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन यार इस चीज़ को कोड कैसे करेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये चीज़ हमने बोल तो दी, तो यार कोड भी वैसे ही करेंगे जैसे हमने बोली है। लॉजिक तो बना दिया हमने, अब उस लॉजिक को हमें कोड में कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, आ जाऊँगा अपने विजुअल स्टूडियो कोड में, और 32 वीडियोस हो गए हमारे, 33 के नाम से एक फ़ाइल बनाऊंगा ताकि यार आप लोगों को भी नेविगेशन में आसानी हो। तो मैं 33 underscore multi parenthesis dot C के नाम से बनाऊंगा इसको, और मैं एक काम करूंगा, जो मेरा पिछला पैरेंथेसिस वाला कोड था ना, मैं उसे पेस्ट कर लूँगा यहाँ पर, क्योंकि यार मैंने सिंगल पैरेंथेसिस के लिए तो आपको बता ही दिया था। वहाँ पर बस मैं पॉप करता था और पॉप करने के बाद चेक नहीं करता था क्या चीज़ पॉप हुई है। देखो जब मैंने पॉप किया था तो इसको किसी वेरिएबल में भी स्टोर नहीं किया था, क्योंकि मुझे इस बात से मतलब ही नहीं था कि क्या चीज़ मैं पॉप कर रहा हूँ। मैं हमेशा एक ओपनिंग पैरेंथेसिस को ही अंदर पुश कर रहा था और पॉप करूँगा तो ऑब्वियसली मुझे क्लोज पैरेंथेसिस ही मिलेगा। लेकिन यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर पुश करूँगा ना ही सिर्फ ओपनिंग पैरेंथेसिस को, लेकिन मैं करली ब्रैकेट को भी पुश करूँगा और उसी के साथ साथ स्क्वायर ब्रैकेट को भी पुश करूँगा। तो ये वो कोड है हमारा सिंगल पैरेंथेसिस के लिए जो कि हमने लिखा था। चेंज क्या होगा यहाँ पर, बिल्कुल वही चीज़ है, स्टैक बनानी है, स्टैक का साइज सेट करना है, टॉप को माइनस वन करना है, एक कैरेक्टर एरे बनाना है। फिर जब मैं expression को इटरेट कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर आप लोगों को अपना पुराना वाला वो दिखा देता हूँ जो कि मैंने बनाया था, आ, हमारा जो पैरेंथेसिस मैचिंग का कोड था, बहुत इंपॉर्टेंट है वो पैरेंथेसिस मैचिंग। तो ये चीज़ जो मैंने आप लोगों को दिखाई थी zero one two three four five six seven eight nine, इस तरह से हमारा expression स्टोर्ड है एक कैरेक्टर एरे में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि इस एरे को इटरेट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं आ जाता हूँ अपने वी एस कोड में और यहाँ पर देखो मैं इसको इटरेट कर रहा हूँ कब तक, जब तक मेरा जो expression आई है वो बैक स्लैश ज़ीरो ना हो जाए, यानी कि एंड ऑफ expression ना आ जाए। अब पहले मैं चेक कर रहा था सिर्फ ओपनिंग पैरेंथेसिस को, अब मैं यहाँ पर एक और लगाऊंगा। मैं कहूँगा कि या तो मेरा ओपनिंग पैरेंथेसिस हो या फिर मेरा एक ओपनिंग करली ब्रैकेट हो, और उसी के साथ साथ अगर मेरा एक स्क्वायर ब्रैकेट है तब भी मैं पुश करना पसंद करूँगा। और मैं पुश क्या करूँगा, पुश करूँगा मैं expression आई, expression आई, ठीक है। यानी कि अगर ओपनिंग पैरेंथेसिस है तो ओपनिंग पैरेंथेसिस पुश करूँगा, अगर ओपनिंग करली ब्रेस है तो उसको पुश करूँगा, वरना मैं ओपनिंग स्क्वायर ब्रैकेट है तो उसको पुश करूँगा। एज सिंपल एज that, ठीक है। कोई यहाँ पर रॉकेट साइंस अभी तक नहीं, पुश कर दिया मैंने। अब जब मैं पॉप कर रहा हूँगा, ध्यान से सुनना, जब मैं पॉप कर रहा हूँगा तब मैं इसको एक कैरेक्टर में ले लूँगा और उसका नाम मैं रख देता हूँ पॉप्ड अंडरस्कोर सी एच, यानी कि पॉप्ड कैरेक्टर, और इसको बना लेते हैं यहाँ पर ऊपर अपने फंक्शन के अंदर। तो मैं एक char popped underscore C H एक बना लेता हूँ कैरेक्टर। अब ये जो कैरेक्टर है ये मैंने पॉप किया, ठीक है, और पॉप करने के बाद मैं चेक करूँगा कि अगर मेरा पॉप्ड कैरेक्टर, जो मैंने कैरेक्टर पॉप किया है और जो मेरा स्टैक का टॉप एलिमेंट है, क्या वो दोनों मैच कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो इसके लिए मैं एक फंक्शन लिखूंगा और उसका नाम मैं रखूंगा मैच। और मैच फंक्शन मेरी दो चीज़ें लेगा। सबसे पहले तो एक कैरेक्टर मेरा लेगा पॉप्ड कैरेक्टर, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कैर नहीं लिखूंगा, मैं यहाँ पर पॉप्ड अंडरस्कोर सी एच लिखूंगा, और दूसरा मैं जो कैरेक्टर दूंगा वो स्टैक का टॉप कैरेक्टर दूंगा। तो मैं यहाँ पर क्या दूंगा, जो स्टैक टॉप है मेरा वो दूंगा। तो मैंने स्टैक टॉप फंक्शन पता नहीं इसमें बनाया है कि नहीं, वो मैं देखता हूँ, बट मैं स्टैक टॉप एस पी को जिस तरह से लिख दूंगा। और अगर ये मैच हो जाता है तब मैं कुछ नहीं करूँगा, अगर मैच लेकिन नहीं होता है तो मैं इफ़ नॉट ऑफ मैच लिखूंगा, तब मैं रिटर्न ज़ीरो कर दूंगा। क्योंकि यार अगर मैच ही नहीं होता है पॉप कैरेक्टर और स्टैक टॉप जो है वो, तो मैं ऑब्वियसली नहीं चाहूँगा कि आ, मेरा जो ये expression है उसमें और चेकिंग कंटिन्यू हो, क्योंकि यार अगर आपके मैच ही नहीं हो रहे हैं स्टैक टॉप का, जो यहाँ पर आप लोग देखो जिस तरह से अभी मैंने किया था मल्टी पैरेंथेसिस वाले अपने इस नोटबुक में कि भाई अगर मेरा जो स्टैक का टॉप मोस्ट एलिमेंट है और जो चीज़ पर मैं अभी हूँ, यानी कि expression में जहाँ पर मैं हूँ, वो दोनों पैरेंथेसिस मैच ही नहीं कर रही हैं, तो मैं रोक दूंगा अपने सर्च को और मैं कहूँगा कि यार देखो ये जो expression है इस पर बैलेंस पैरेंथेसिस नहीं है, ठीक है। सो, मैं, मैंने ये मैच फंक्शन लिखना है, इट इज़ पेंडिंग। और stack top function I don't know यहाँ पे लिखा है कि नहीं लिखा है, तो स्टैक टॉप नहीं लिखा है, तो मैंने स्टैक टॉप फंक्शन कहीं ना कहीं तो लिखा होगा, स्टैक बॉटम टॉप बॉटम, देखो ये है स्टैक टॉप मैंने यहाँ पर लिखा है, तो मैं इसी को कॉपी कर लूँगा। और क्योंकि हमारी स्टैक थोड़ी सी अलग स्टैक है, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर जो मेरा इंट रिटर्न हो रहा है, स्टैक टॉप एक कैरेक्टर होगा यार इस बार, क्योंकि कैरेक्टर एरे है, तो ये रिटर्न करेगा एक कैरेक्टर को। तो जो कैरेक्टर ये स्टैक टॉप रिटर्न कर रहा है और ये जो पॉप्ड कैरेक्टर है, मैं इन दोनों को देखूंगा कि ये क्या मैच कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ओपनिंग क्लोजिंग पैरेंथेसिस मैच कर रही है या नहीं कर रही है, और वही मेरा मैच फंक्शन करता है। तो मैं एक चीज़ करता हूँ, यहाँ पर पॉप्ड कैरेक्टर को इसका दूसरा आर्ग्यूमेंट बना देता हूँ। आप कुछ भी बना सकते हो इसका, ऐसा कोई रूल नहीं है कि यही बनाना है आपको। बस मैं जो ओपनिंग वाली मेरी पैरेंथेसिस होगी वो स्टैक टॉप होगी और क्लोजिंग वाली जो पैरेंथेसिस होगी वो मेरी पॉप्ड कैरेक्टर होगी, इसलिए मैं थोड़ा सा कुछ वैसा कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखो हमारा एक एल्स if है, इसको भी हमें चेंज करना है। तो यहाँ पर मैं पॉप कब कब करूँगा, पॉप मैं कब कब करूँगा, जब जब मेरा जो expression आई है वो या तो क्लोजिंग हो जाए या क्लोजिंग करली ब्रेस हो जाए या क्लोजिंग स्क्वायर ब्रैकेट हो जाए, ठीक है, तभी तो करूँगा, वरना मैं क्यों करूँगा पॉप, ठीक है, वरना तो मैं इग्नोर कर रहा हूँ expression को, जो भी आ रहा है मेरा expression का जो भी कैरेक्टर आ रहा है। तो यहाँ पर मैं मैच फंक्शन जल्दी से लिख देता हूँ, और मैच फंक्शन में मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा मैं इंट मैच, ये एक ज़ीरो या वन रिटर्न करेगा, कैर ए और कैर बी, दो कैरेक्टर्स ये ले रहा है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, if a is, if a equal to equal to ये मेरा opening and and b equal to equal to ये, तब मैं क्या करूंगा, तब मैं करूंगा रिटर्न वन, यानी कि यार मैच हो गया। एल्स if, या फिर एल्स if भी नहीं, इफ ही लिख दो, कोई वो नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी मैंने यहाँ पर जो है एक सेमीकोलन लगा लेता हूँ, ऑलरेडी यहाँ पर ही रिटर्न हो ही जाएगा अगर ये वाली इफ कंडीशन ट्रू हो गई तो। तो मैं इसको दो और कंडीशन बना लूँगा और यहाँ पर पैरेंथेसिस को चेक कर लेते हैं, ठीक है, और उसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट के लिए लिख देते हैं। और अगर इन तीनों इफ में ये नहीं घुस पाया, अगर ये इन तीनों में से किसी भी इफ में नहीं घुस पाया, तब मैं क्या करूँगा, तब मैं कहूँगा भाई रिटर्न ज़ीरो, क्योंकि आप इसमें से तीनों में से किसी में घुस ही नहीं पाए। इसका मतलब आपका जो ए और बी है वो बैलेंस नहीं है, ये मैच नहीं कर रहे हैं। तो मैच विल रिटर्न ज़ीरो अगर इन तीनों में से कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं हो पाई तो, ठीक है। तो आप इसको एक कंडीशन भी लिख सकते हो, इफ ये इक्वल्स टू ये एंड ये इक्वल्स टू ये और ये इक्वल्स टू ये, ये इक्वल्स टू ये और। मैं ज़्यादा कॉम्पैक्ट नहीं बनाना चाहता अपने कोड को, मैं रीडेबिलिटी आप लोगों के लिए, अगर मैं अपने लिए लिख रहा हूँ तब मैं हाँ कर दूंगा उसको। तो मैं इस बात की पूरी समझ रखता हूँ कि यहाँ पर हर लेवल के लोग इसको देख रहे हैं, तो अगर आप बिगिनर भी हैं तब भी आप लोगों को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो मैंने रीडेबिलिटी पे पूरा फोकस किया है and I think that's about it. हमारा सब कुछ बन गया है।
Code. अब चलो यार जल्दी से expression को चेक कर लेते हैं। तो ये मैंने पिछले वीडियो में लिखा था, आ, ये वहाँ पर check if stack is empty क्यों लिख कर आ रहा है, इसको हटा देता हूँ। हाँ, तो मैंने ये जो कोड है ये लिखा था पिछले वीडियो में सिंगल पैरेंथेसिस के लिए। तो ये मल्टी पैरेंथेसिस वाला कोड सिंगल पैरेंथेसिस को भी चेक करने में कैपेबल होना चाहिए। रन करके देखते हैं, और यहाँ पर देखो पैरेंथेसिस इज नॉट मैचिंग, ऐसा है क्या? आ, ये मैच हुआ, ये मैच हुआ, पैरेंथेसिस तो यार मैच कर रहा है, ये पैरेंथेसिस इज नॉट मैचिंग क्यों बोल रहा है? देखते हैं, कुछ गड़बड़ मैंने करी है ज़रूर। तो यार एक बहुत ही सिली मिस्टेक मैंने यहाँ पर कर दी है, और वो सिली मिस्टेक ये है कि यार मैं Stack टॉप को पता नहीं क्यों यूज़ कर रहा हूँ, मेरे दिमाग में क्या चल रहा है। यहाँ पर मुझे Stack टॉप से नहीं मिलाना है, मुझे इसको मैच करना है expression आई से। तो यहाँ पर पॉप्ड कैरेक्टर मेरा पहले होगा और उसके बाद दूसरा वाला मेरा क्या होगा, ई एक्स पी आई। समझ लो आप ऐसा क्यों किया? देखो पॉप जो पॉप्ड कैरेक्टर है और Stack टॉप है वो दोनों तो जो है मैच कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने पॉप कर दिया एक बार Stack से। तो यहाँ पर मैं ऑब्वियसली जो मैच करूँगा पैरेंथेसिस को वो पॉप्ड कैरेक्टर और expression से मैच करूँगा, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया था। अब मैंने क्या किया था, सबसे पहले पॉप किया कैरेक्टर, उसको मैच किया expression आई से, ना कि Stack टॉप से। तो पता नहीं मैं Stack टॉप क्यों यूज़ कर रहा था, और वी ऑल मेक मिस्टेक्स यार, ठीक है, अब ये काम कर जाना चाहिए। आ, चलो इसको रन करते हैं, ठीक है, और Stack टॉप की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर दी पैरेंथेसिस इज मैचिंग, तो मैं एक काम करूँगा, दी पैरेंथेसिस आर बैलेंस्ड कर दूंगा, बैलेंस्ड इज नॉट बैलेंस्ड, ठीक है। और यहाँ पर अभी मैं कुछ कर्ली ब्रैकेट्स जो है इस तरह से डालता हूँ कि ये expression वैलिड हो जाए, नाइन माइनस एट, और उसके बाद यहाँ पर मैं ऐसे डाल देता हूँ, अच्छे अच्छे कर्ली ब्रैकेट्स मैंने डाल दिए हैं यहाँ पर, ये भी वैलिड है, यानी कि बैलेंस्ड है पैरेंथेसिस। यहाँ पर देखो पैरेंथेसिस बैलेंस, लेकिन अगर मैं यहाँ पर एक स्क्वायर ब्रैकेट घुसा देता हूँ ऐसे तो obviously it is not balanced. तो देखो पैरेंथेसिस इज नॉट बैलेंस्ड, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर एक ओपनिंग लगा दूँ तब भी नॉट बैलेंस्ड है, क्योंकि ये बैलेंस्ड नहीं है, आप देख ही सकते हो, ठीक है। तो नॉट बैलेंस्ड, तो ये कोड बिल्कुल सही से काम कर रहा है, ठीक है। अगर मैं इसको बैलेंस बना दूँ, कैसे बनाऊँगा इसको बैलेंस्ड, इसको ऐसे करके और मैं यहाँ पर फोर माइनस सिक्स करके ऐसे कर दूँ तो ये बैलेंस्ड हो जाएगी। हाँ ये बैलेंस हो जाएगी, करेक्ट। सेव करके रन करता हूँ, पैरेंथेसिस बैलेंस्ड, ठीक है। तो Stack टॉप फंक्शन की हमको ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। आ, यहाँ पर हमने क्या किया है, पॉप्ड कैरेक्टर जो है उसको मैच करा है expression से। तो हमारा जो पॉप्ड कैरेक्टर होगा वो कोई ना कोई किसी ना किसी तरह की ओपनिंग ब्रैकेट होगी, या तो ये होगी या ये होगी या ये होगी, ठीक है। और जो expression आई है वो इन तीनों में से कोई एक होगा, क्योंकि हम ये सारा काम तभी कर रहे हैं जब हमारा एक closing parenthesis, closing curly bracket या फिर क्लोजिंग स्क्वायर ब्रैकेट इनकाउंटर हो रहा है। तो मैं इसको इससे मैच कर रहा हूँ, ये देख रहा हूँ कि क्या अगर ये पैरेंथेसिस है तो ये भी क्लोजिंग पैरेंथेसिस है क्या? अगर ये ओपनिंग करली ब्रेस है तो क्या ये भी क्लोजिंग करली ब्रेस है? या फिर इसके बाद ये अगर ओपनिंग स्क्वायर ब्रैकेट है तो क्या ये क्लोजिंग स्क्वायर ब्रैकेट है? ये काम मेरा मैच फंक्शन कर रहा है, ठीक है। तो ये काम जो है आप लोग कर सकते हो, इसको एक वन लाइनर में भी लिख सकते हो। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ जाते हैं कि आप एक वन लाइन में भी लिख सकते हो इसको, बट उससे ज़्यादा कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, ठीक है। आप इस तरह से अगर चेक कर रहे हो तब भी हो जाएगा आपका काम, वरना आप एक लाइन में कर रहे हो तब भी आपका काम हो जाएगा। बट मैं रीडेबिलिटी पे ज़्यादा फोकस रखता हूँ। और वंस अगेन Stack टॉप की ज़रूरत नहीं है, पता नहीं मैंने मेरे दिमाग में पता नहीं क्या आया, मैं बहुत ही फ्री होकर कर रहा था काम, ज़्यादा दिमाग लगा के नहीं कर रहा था। बट अगर आप कहीं इंटरव्यू वगैरह में और कहीं पर आप एग्ज़ाम वगैरह दे रहे हैं तो फोकस बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह की गलतियाँ वहाँ पर नहीं चलती हैं, ठीक है। सो गाइस आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया। अब तो पैरेंथेसिस आप कोई भी बैलेंस कर दोगे, कोई भी दिक्कत नहीं है आपकी। आ, ये जो प्रोग्राम है आपका ये बताएगा कि पैरेंथेसिस बैलेंस्ड है या नहीं है। आप इसी कोड को मल्टीपल यानी कि तीन चार और पैरेंथेसिस के लिए भी लिख सकते हो। अगर आप कोई और पैरेंथेसिस इंट्रोड्यूस करना चाहते हो, जैसे कि अगर आप इस तरह का कुछ इंट्रोड्यूस करना चाहते हो, एक एंगुलर ब्रैकेट, वो भी आप बैलेंस जो है चेक कर सकते हो। और इनफैक्ट अगर आप एच टी एम एल में काम करते हो तो जो एच टी एम एल है हमारी, उसमें भी हमारी जो बैलेंस पैरेंथेसिस है वो इसी तरह से आप चेक कर सकते हो। तो आपका अगर यहाँ पर एक ओपनिंग टैग क्लोजिंग टैग है तो आप इस तरह से चेक कर सकते हो उसको भी, ठीक है। सो आई होप कि आप लोग को काफ़ी समझ में आ गया कि एप्लीकेशन क्या है, Stack की और क्यों यूज़ करते हैं। और यार कोर्स को शेयर कर दो प्लीज़, अगर हो सके तो। अगर आप Instagram वगैरह पे शेयर करते हो तो मुझे दिल से बहुत खुशी होगी, और मुझे टैग करना मत भूलना बस, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ पाएँ और मैं इस तरह के अच्छे अच्छे वीडियोज़ आप लोगों के लिए बना पाऊँ। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.